Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty nose surgeon. दोस्तों, आज हम आपके सामने बात करते हैं बिना दवाई नज़ले का इलाज। बहुत अच्छी लाइन लगती है दोस्तों सुनने में, बिना दवाई नज़ले का इलाज। पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दी गई बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक ऐसे रिलेटेड गुड ईएनटी से उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, ये एक लाइन है, बिना दवाई नज़ले का इलाज, बिना ऑपरेशन बीमारी का इलाज। कितना अच्छा लगता है, हर आदमी यही चाहता है, बिना दवाई मेरा इलाज। यस, ऐसा भी संभव है दोस्तों, बिना दवाई भी नज़ले का इलाज हो सकता है। बट आपको इसके लिए कितना सतर्क होना है, क्या आपको करना है, ये आप अच्छे से समझना। जैसा दोस्तों आपको पता है, नज़ला, एलर्जी, sinus problem, ये सब एक ही, जिसको बोलते हैं थैली के चट्टे बट्टे हैं, यानी एक ही चीज़ है। यानी हमारी नोज़ के अंदर का जो म्यूकोजा है, अंदर का जो श्लेष्मा झिल्ली होती है, जो उसके अंदर बहुत बार क्या है, इन्फेक्शन होता है और स्वेलिंग होती है, और वो स्वेलिंग धीरे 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 वो इन्फेक्शन हमारे साइनस में जाता है, क्योंकि हमारे नोज़ के पास में हमारी जो चीक की बोन है, ये बोन है, इसमें क्या है कि अंदर जो म्यूकोजा होती है उसमें भी इन्फेक्शन स्टार्ट, तो उसको हम sinusitis बोलते हैं। तो ये एलर्जिक राइनाइटिस और sinusitis अमूमन साथ ही होते हैं। सो दोस्तों, अगर किसी पेशेंट्स को ये प्रॉब्लम है और पेशेंट उचित समय पे उचित कदम उठा लेता है, वो आप जो है पेशेंट को जैसे आ, कुछ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस हैं जो समय पे कर लेता है, तो उन चीज़ों से बचाव। वो क्या-क्या है? पहला, सबसे पहले आदमी की जो है नित्य क्रिया, यानी आदमी को जो है वो समय पे अपनी लाइफस्टाइल को पाबंद करना होगा, समय पे उठना है, ठीक है। आपकी जो हैबिट्स हैं, हैबिट्स में आपको स्मोकिंग की हैबिट्स है दोस्तों, वो आपको छोड़नी पड़ेगी। आपको जो है अल्कोहल लेते हो और उसमें बहुत सारा आइस आप यूज़ में करते हो, वो हैबिट आपको छोड़नी पड़ेगी। दोस्तों, आप स्ट्रॉन्ग डीओ एंड परफ्यूम लगाते हो, वो भी हैबिट्स आपको छोड़नी पड़ेगी। दोस्तों, आ, घर में पेट है, डॉग होता है, कैट होता है, उनके साथ आपका सारे दिन भर क्रियाकलाप है, उनके साथ प्लेइंग है, और वो हमारे बेड पे रहते हैं। दोस्तों this thing also should be avoid, उनके लिए उसका जो है वो सेपरेट मैनेजमेंट आपको करना पड़ेगा। आ, बहुत ज़्यादा हाईली जो है एसिडिटी क्रिएट करने वाली चीज़ें हैं, आ, जैसे आ, बहुत सारा अचार है, बहुत सारी जो है वो नमकीन्स हैं, स्पाइसी फूड्स हैं। दोस्तों ये सब भी हमें अवॉइड करनी होंगी। बहुत सारी तली हुई चीज़ें हैं, बहुत जो चिल्ड जो चीज़ें हैं वो भी जो है हमें अवॉइड करनी होंगी। दोस्तों आपको लगेगा यार ये तो पूरी ज़िंदगी हमारी ख़राब हो जाएगी ऐसे तो। दोस्तों ऐसा नहीं है। अगर आपको बिना दवाई के नज़ले का इलाज करना है तो ये कुछ कदम हैं जिसमें हम लाइफस्टाइल में मॉडिफिकेशन करना है। जैसे पेशेंट का सवाल होता है, सर आ, मेरे को तो जो है वो फ्रिज की मैं चीज़ या कर्ड नहीं लेता हूँ तो मेरे को मज़ा नहीं आता। दोस्तों आप जो फ्रिज में अपना सामान रखा हुआ है, फ्रूट्स है, कर्ड है, आप ले सकते हैं। You just put out from the fridge, fridge से बाहर निकाला, कुछ समय के लिए हमने बाहर रख दिया और जब उसका टेम्परेचर नॉर्मल है वो उसको हमने यूज में लिया। और इसके अलावा आपके अगर पेट हैं तो उनका एक पेट जोन है, उनको आप जो है वो बाहर ही अधिकतर रखें, ठीक है ना। अगर आपको एलर्जी से सेंसिटिव हो तो उनको कम से कम जो है उसको टाइम टू टाइम उसके जो है फ़र के लिए है उसको नहलाना है, और आपका जो है बेड शीट है, पिलो है, वो सब चीज़ें आपके टाइम टू टाइम चेंजेज होनी चाहिए। घर में जैसे पुराने कूलर्स होता है, उसकी जो टाटी होती है उसको टाइम टू टाइम चेंज करना चाहिए। पुराने कपड़े होते हैं, पुराने गद्दे होते हैं, वो अगर आप सेंसिटिव हो तो मैट को बोल के उनसे क्लीन करा सकते हैं। आपका जो है वो ओपन वेंटिलेशन जो है वो होना चाहिए जो है रूम का। हम सुबह जॉगिंग पे जाते हैं तो दोस्तों जहां आपको लगता है कि जैसे फरवरी मार्च का जो सीज़न होता है वहाँ पे परागकण फ्लो फ्लोरिनेशन होता है, तो उसमें जो है नाक में हम मास्क लगा सकते हैं। हाईली स्पाइसी चीज़ हम अवॉइड कर सकते हैं। और ये तो हैं जो है पैसिव मैनेजमेंट, कुछ एक्टिव मैनेजमेंट होम रेमेडीज़ भी आप यूज कर सकते हैं। उसमें आप जो है आप गर्म पानी का सेवन कर सकते हैं, जिससे हमारा गला जो है वो शूदिंग रहता है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि जो एलर्जी का पेशेंट है उस पेशेंट्स को हमारे नोज़ के जो साइनस के सीक्रेशंस हैं वो हमें क्या है थ्रोट में जाते हैं, नाक में पीछे की तरफ जाते हैं। और वो जब नाक में पीछे की तरफ जाते हैं तो हमें जो है वो बार-बार गला क्लीन करना होता है <clears throat> यूँ यूँ। तो उसके लिए क्या है हमें जो है अगर हम प्लेंटी ऑफ फ्लूइड्स लेते हैं और गर्म पानी थोड़ा सा वार्म वाटर लेते हैं तो हमारे गले को वो शूदिंग होता है। इसके अलावा हम जो है वो आ, कुछ जो है वो गर्म दूध और जो है हल्दी भी ले सकते हैं, अदरक और जो है वो गर्म चाय भी ले सकते हैं, ठीक है ना। तुलसी भी हम चाय में डाल के ले सकते हैं। और इसके अलावा जो है बहुत बार सिंपल लोजेंज भी आते हैं जिससे हम जो है वह चूइंग कर सकते हैं। सो इसके अलावा जो है आपको मॉर्निंग में जब आप अगर आप योगा करते हैं, कुछ अनुलोम विलोम करते हैं और कम से कम आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है, आधे घंटे भी अगर आप योगा या प्राणायाम करते हैं, मेडिटेशन करते हैं। सो दोस्तों ये वो चीज़ें हैं जो बिना Medicine के भी आपका साइनस और एलर्जी नज़ला ठीक हो सकता है। बट दोस्तों आप में इतनी कैपेबिलिटी एंड फर्म डिटर्मिनेशन होना चाहिए कि मेरे को लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करना है, मेरे को ये होम रेमेडीज़ करना है, मेरे को इन इन चीज़ों से बचाव करना है। दोस्तों अधिकतर हमने देखा है कि पेशेंट्स को कहीं ना कहीं ये आइडिया होता है कि मेरे को इस चीज़ से एलर्जी है, सो उस चीज़ को हम अवॉइड कर सकते हैं। आपको पता है कि पुराने कर्टेन झाड़ते हैं या गद्दे झाड़ते हैं या पुराने, तो मेरे को एलर्जी रहती है। मेरे को ये पता है कि अगर मैं जो है वो कहीं पेंट हो रहा है और मैं जाऊंगा तो मेरे को एलर्जी है। सो दोस्तों ये सब चीज़ें हैं। कुछ लोगों को प्रोफेशनल हैजार्ड्स होता है, जैसे कोई फैक्ट्री में सुपरवाइज़र है जहाँ पे बहुत ज़्यादा डस्टिंग का है तो वो अपना जॉब भी हमारा चेंज कर सकता है। सो दोस्तों ये वो चीज़ें हैं जिससे बिना Medicine के आप जो है नज़ले और साइनस एलर्जी का Treatment कर सकते हैं। And I think definitely this information is useful for you and you can share this information to your family, friends and colleagues just to create awareness about this simple line, बिना दवाई नज़ले का इलाज। Thank you.